नमस्कार, बहुत स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend santosh santoshi. दिन की शुरुआत ज्योतिष दिशा के साथ। आज का ज्योतिषी कार्यक्रम आपके पूरे दिन को बेहतर करने के लिए हर संभव प्रयास करेगा। आज के कार्यक्रम में आपको यह जानकारी मिलेगी कि दिन को बेहतर करने के लिए क्या एक प्रयोग किया जाए। आज आप हमसे अमृतसर में मुलाकात कर रहे हैं। अगर आप अमृतसर के आसपास से कहीं से भी हैं तो देर मत करिएगा, फटाफट फोन करिएगा, व्हाट्सएप करिएगा और मिलने का समय ले लीजिएगा। पंचांग बताएंगे, पूरे दिन का हाल बताएंगे, सक्सेस की बताएंगे। जिनका आज हैप्पी बर्थडे है, 26 मार्च को जो पैदा हुए हैं उनके लिए क्या उपाय करना बेहद शुभ होगा, इसकी जानकारी भी हम आपको देंगे। तो आइए, विलंब किस बात की, शुरुआत करते हैं ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
फाल्गुन माह शुक्ल पक्ष द्वादशी तिथि सुबह आठ बजकर इक्कीस मिनट तक, इसके बाद त्रयोदशी प्रदोष। चंद्रमा सिंह राशि में, नक्षत्र आज का मघा रहेगा, योग रहेगा धृति सुबह सात चौवालीस तक, इसके बाद शूल। तद अनुसार दिनांक 26 मार्च दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल का समय होता है सुबह साढ़े दस से बारह बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम नहीं किए जाते। और गुलिक काल का समय रहेगा सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक। गुलिक काल में आप जो चाहें करें, काम आपके बनते चले जाते हैं। तो मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा बीतेगा इसकी जानकारी बताएंगे। ये भी बता दें कि आज हम आप लोगों के लिए मिथुन राशि वालों के जीवन में बृहस्पति के कुंभस्थ होने का क्या-क्या असर पड़ेगा इसकी जानकारी आज देंगे। ज्योतिष जरा हटके इंतजार करिएगा। शुरुआत आइए करते हैं आज के भविष्यवाणी की। मेष राशि, मन बहुत प्रसन्न रहेगा, कोई रुकावट नहीं है। पढ़ाई में खूब मन लगेगा। शिक्षा के बारे में बस इतना जाने कि जो भी दिक्कत थी आज दूर हो रही है। व्यापार में परेशानियों का अंत होगा। बिजनेस आपके लिए बेहद सकारात्मक है। प्राइवेट सेक्टर में तनाव बढ़ रहा है, कुछ न कुछ मुश्किल आ सकती है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के आपको बहुत सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र में कुछ कंफ्यूजन क्रिएट होगा, यह भी कर लें और यह भी कर लें में आज कुछ परेशान हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे, एक दूसरे को समझने के हर संभव प्रयास सफल होंगे। लव लाइफ में उलझन बढ़ सकती है। आज कुछ रिस्क नहीं लेना है, दोनों को एक दूसरे की आंखों में कुछ देर बैठकर देखना है, समझने की कोशिश करनी है।
स्वास्थ्य के मामले में लीवर और डाइजेशन प्रॉब्लम हो सकता है। मेष वालों को आज उपाय क्या करना है? छोटे बच्चों को आज कच्चा दूध दे दीजिएगा, एक पाव, आधा लीटर, एक लीटर, जो आपकी क्षमता होगी। क्या नहीं करना है, आज दूसरों की सलाह नहीं माननी है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, मानसिक मजबूती प्राप्त करेंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई दोष नहीं है। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में कुछ अच्छी स्थिति पहुंच जाएंगे आप। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ मुश्किल पैदा करेगा, प्राइवेट सेक्टर की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं है। सरकारी क्षेत्र में ऊंचाई छूने जा रहे हैं आप, गवर्नमेंट सेक्टर बहुत सकारात्मक होगा। दाम्पत्य जीवन पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड की तरफ इशारा करता है। बच्चों को लेकर के कुछ बहुत अच्छा सोचेंगे आप, परेशानियों का अंत होगा। लव लाइफ में उलझन बढ़ सकती है, इसको लेकर के आपको सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज स्किन, खांसी और जुकाम की शिकायत हो सकती है। वृषभ राशि के लिए उपाय क्या करना है? अगर आपकी राशि वृषभ है तो आपके लिए एक छोटा सा प्रयोग, तीन चुटकी काले तिल किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है, अपने राज रिवील नहीं करने हैं। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। मिथुन राशि, मन खूब खुश रहेगा, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, पढ़ाई अच्छी करेंगे आप। व्यापार आपके लिए कई तरह की दिक्कत देगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर सब प्रकार से शुभता देने जा रहा है। सरकारी क्षेत्र में आपके लिए कुछ मुश्किलें आ सकती हैं, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहें। आज पति पत्नी के बीच किसी अन्य का प्रवेश उलझा देगा, पति पत्नी एक दूसरे को समझ नहीं पाएंगे, कुछ तनाव बढ़ रहा है। लव लाइफ हर प्रकार से शुभ है, किसी तरह की समस्या नहीं है, आज शादी की चर्चा कर सकते हैं। दोपहर के बाद किसी छोटी सी बात पर बड़ा बवाल हो सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आंख, बैक की प्रॉब्लम, घुटने की तकलीफ हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आपको दिन बेहतर करने के लिए? सीधे, अ, सीधे हाथ में गुलाब जल रखना है और ओम गंग गणपतये नमः कहते हुए अपने ऊपर छिड़काव करना है। क्या नहीं करना मिथुन वालों को?
आज मिथुन वालों को किसी कीमत पर अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 63। कर्क राशि, मन खूब खुश रहेगा, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी, शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। व्यापार में समस्याएं आ सकती हैं, बिजनेस में रिस्क ना लें, पार्टनरशिप में आज बहुत उलझन बढ़ेगी। दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बिताएंगे। आ जाओ, पति पत्नी के बीच रिश्ते में बहुत मधुरता रहेगी। लव लाइफ कुछ उलझन बढ़ा देगा आज कर्क राशि वालों के लिए। लव लाइफ में कुछ समस्याएं आ सकती हैं, परेशानियां हो सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में अगर आपकी राशि कर्क है तो आज हेल्थ के इशू, माइग्रेन, लीवर और किडनी की समस्या की तरफ इशारा करता है। उपाय क्या करना है कर्क वालों को? आज अपने मन से तीन पौधों में जल देना है। श्री राधे बोल दो।
राधे।
क्या नहीं करना है कर्क वालों को? आज जल्दीबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है। बैंगनी रंग शुभ है, इकहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, दिनांक 26 मार्च, दिन शुक्रवार। शिक्षा हर हाल में आपके लिए सकारात्मक है, शिक्षा में कोई दोष नहीं आएगा। व्यापार मुश्किल पैदा करेगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर बहुत सकारात्मक है, शुभता आपको जरूर मिलेगी। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ रहा है, वर्कलोड बढ़ेगा, परेशान हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को समझ लेंगे आप। लव लाइफ की स्थिति उलझन भरी है, बहुत अच्छी स्थिति नहीं रहेगी। लव लाइफ में कुछ परेशानियां हो सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन सांस लेने में दिक्कत, स्किन की प्रॉब्लम दिखाता है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? ज़रूरतमंद को आज हरी सब्जी दान करिएगा। क्या नहीं करना है आज? सिंह राशि वालों को झूठ नहीं बोलना है। हरा रंग शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ। कन्या राशि, 26 मार्च शुक्रवार। शिक्षा बहुत अच्छी है, पढ़ाई में मन भी लगेगा, नई जगह एडमिशन हो सकता है। लोन आदि लेने के लिए विचार किए होंगे, एजुकेशन लोन, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। व्यापार मुश्किल पैदा कर रहा है, बिजनेस में आज पार्टनरशिप में दिक्कत आएगी और कुछ टेंडर वगैरह हाथ से निकल सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर बिल्कुल आपका मन प्रसन्न करेगा, स्टैंड करेंगे, परेशानियों का अंत होगा। सरकारी क्षेत्र उलझाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर ठीक नहीं है। छोटी छोटी चीज़ों पर, छोटी छोटी बातों पर परेशानी आ सकती है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बहुत बेहतरीन स्थिति में है। पति पत्नी के लिए आप पर भरोसा होगा, बहुत सकारात्मक रहेगा।
लव लाइफ कहीं ना कहीं आपको कुछ उलझाने वाला मामला बन रहा है। लव लाइफ में कुछ ना कुछ दिक्कत आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और लीवर की दिक्कत हो सकती है। कन्या राशि, उपाय क्या करना चाहिए आज? भोलेनाथ का ध्यान करिएगा। ओम नमः शिवाय, इस मंत्र का जितना हो सके जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? किसी को सलाह नहीं देना। केसरिया रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि के बाद तुला राशि, 26 मार्च दिन शुक्रवार। शिक्षा के लिए आज मन प्रसन्न होगा तो मन भी लगेगा, दोस्त मददगार साबित होंगे, नोट्स का लेन देन कर सकते हैं। व्यापार मुश्किलें डाल रहा है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है, कुछ तनाव बढ़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर में कोई उलझन नहीं हो सकती। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अचानक परेशान कर रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ ना कुछ दिक्कत आएगी। दाम्पत्य जीवन, तुला राशि आज पत्नी के साथ कहीं क्वालिटी टाइम स्पेंड करने निकलेंगे और एक दूसरे को समझ लेंगे। लव लाइफ में उलझन बढ़ रही है आज, कहीं से भी आप दोनों के बीच सौहार्द नहीं है, ब्रेकअप तक की बात आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में तुला राशि वालों को बैक की प्रॉब्लम, लीवर की दिक्कत, आंख की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? ओम ह्रीं दुम दुर्गायै नमः। तुला राशि वालों को इस खास मंत्र का जाप करना है, क्या नहीं करना है? आज अपने मन से सलाह ना देने लग जाइएगा। भूरा रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, बहुत सकारात्मक सोच रहेगी, हर प्रकार की परेशानियां दूर होंगी, लाभ के अवसर बनेंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे, शुभता आपको जरूर मिलेगी। व्यापार मुश्किल पैदा करेगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है, व्यापारिक तनाव बढ़ने जा रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए सब प्रकार से शुभता दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर में हर प्रकार से ऊंचाई छुएंगे आप। दाम्पत्य जीवन आपके लिए परेशानी बताएंगे हम। सरकारी क्षेत्र, आज वाहन का सुख मिल सकता है, मकान का सुख मिलेगा, लेकिन दाम्पत्य जीवन में आज उलझन बढ़ेगी। किसी बाहरी तत्व का हस्तक्षेप आपको परेशान करेगा। लव लाइफ में हर प्रकार से आज बैलेंस स्थिति रहेगी। सोच समझ करके आपके फैसले बहुत अच्छी स्थिति में आएंगे और किसी तरह की ऐसी ऐसी स्थिति परेशान नहीं करेगी जिसको लेकर के आप उलझन में आए।
उपाय क्या करना चाहिए? स्वास्थ्य के मामले में हड्डी, बैक की प्रॉब्लम, लीवर की दिक्कत। वृश्चिक राशि वालों को उपाय क्या करना चाहिए आज? आज किसी जरूरतमंद को दवा का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज अपने इरादे किसी को बताने नहीं है। पीला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनुराशि, उलझन बढ़ सकती है, आज पढ़ाई नहीं हो पाएगी, शिक्षा में दोष है, अवरोध आएगा। व्यापार तनाव दे रहा है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है, मुश्किलें आ सकती हैं, बिजनेस को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बताएंगे हम, लव लाइफ भी बताएंगे। प्राइवेट सेक्टर में वाहन का सुख मिलेगा, नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र स्थिति आपके पक्ष में है, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बहुत सकारात्मक होगा। दाम्पत्य जीवन में पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड होगा, कहीं बच्चों को लेकर के घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, परेशानियों का अंत रहेगा, कुछ मानसिक शांति मिलेगी। लव लाइफ आपके लिए उलझा रहा है। लव लाइफ में किसी भी तरह की स्थिति बहुत सामान्य नहीं है, कुछ बाहरी तत्व तो आपको परेशान कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में धनुराशि वालों को आज कमर में दर्द, हड्डियों की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज माँ दुर्गा को एक लौंग चढ़ाना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों को सलाह नहीं देना है। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, सत्तावन। मकर राशि, पढ़ाई अच्छी हो रही है आज, शिक्षा में लाभ होगा। व्यापार में आई बाधाएं दूर होंगी, बिजनेस से संबंधित किसी तरह के तनाव की स्थिति नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। प्राइवेट सेक्टर में किसी न किसी रूप में दिक्कत आ सकती है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए तनाव दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन में सब कुछ बहुत सकारात्मक है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए किसी तरह की रुकावट नहीं पैदा कर रहा। पत्नी के साथ कहीं ना कहीं बच्चों को लेकर के आज कुछ विशेष सकारात्मक स्थिति दिखाई देती है। लव लाइफ में उलझनें बढ़ रही हैं, सोच समझ कर निर्णय लेना होगा। आज शादी की चर्चा टाल दीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज पेट में दर्द, माइग्रेन और आंखों की समस्या हो सकती है। मकर राशि, प्रयोग क्या करना चाहिए आज? आज किसी जरूरतमंद को कच्चे चावल का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों को सलाह नहीं देना है। सफेद रंग शुभ है, पचहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, रुके काम बन जाएंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई अवरोध, रुकावट, परेशानी नहीं है। व्यापार मुश्किल पैदा करेगा, बिजनेस में स्थिति ठीक नहीं है, सोच समझकर निर्णय लेना होगा।
प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनाव दे रहा है, कहीं ना कहीं आपके लिए एक उलझन भरी समय स्थिति आ रही है। सरकारी क्षेत्र में स्थितियां आपके पक्ष में हैं, लाभ के अवसर रहेंगे, परेशानियों का अंत होगा, मकान का सुख मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में संतान संबंधी चिंताओं से मुक्ति मिल रही है। ससुराल से रिश्ता मधुर रहेगा और पत्नी के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बन सकता है। लव लाइफ में उलझन थोड़ी सी बढ़ेगी। अचानक से दोपहर के बाद कोई बाहरी तत्व का हस्तक्षेप आपको परेशान करेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर में दर्द, आंख की समस्या और लीवर की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि कुंभ है? आज कुंभ राशि वालों को अपने उल्टे हाथ से सरसों का तेल उल्टे पांव पर दो बूंद गिरा लीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज सफेद रंग नहीं पहनना है। नीले रंग की शुभता छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में लाभ होगा। शिक्षा क्षेत्र में तनाव से बाहर निकलेंगे। व्यापार थोड़ा सा रुकेगा, बिजनेस में रिस्क ना लीजिए। प्राइवेट सेक्टर में लाभ होगा। वाहन का सुख मिल रहा है, मकान संबंधी चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। सरकारी क्षेत्र आपके लिए उलझा रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए परेशान करेगा आपको। गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति ठीक नहीं लग रही है। स्वास्थ्य के मामले में बताएंगे, पहले दाम्पत्य जीवन, बच्चों को लेकर के आज पति पत्नी के बीच में युद्ध, उतार चढ़ाव। लव लाइफ में शादी की चर्चा टालिए, बेहतर नहीं है, कुछ परेशानियां आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख, खांसी, जुकाम की शिकायत हो सकती है। मीन राशि वालों के लिए प्रयोग के तौर पर आज लाल रंग धारण करें या लाल रंग की कोई हैंकी, रुमाल अपने पास रखें। क्या नहीं करना है, आज स्त्री के साथ गलत पेश नहीं आना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत साठ। ये तो रहा राशियों का हाल। बात आगे करते हैं अब आज के भाग्याक्षर की। मेष म अक्षर, वृषभ फा, मिथुन रा अक्षर, कर्क आ, सिंह पा अक्षर, कन्या या, तुला ला अक्षर, वृश्चिक सा, धनु व अक्षर, मकर भा, कुंभ ज अक्षर, मीन या। ये आपका शुभ भाग्याक्षर है जिसे सादे चौकोर कागज पर लिखकर अपने पास रखना होता है। दाहिने हाथ के अंगूठे में पूरे दिन, दाहिने हाथ के अंगूठे में पूरे दिन एक काला धागा बांध के रखिए। बम बम स्थिति, बम बम स्थिति। बहुत कुछ शुभ रहेगा। हमारी शुभकामनाएं आपके लिए हैं। परेशानियों से बाहर निकलें और हंसते मुस्कुराते खिलखिलाते गुनगुनाते रहें। जिनकी आज शुभ जन्मदिन है, अर्थात जो आज पैदा हुए हैं, उनके लिए उपाय, दो आंवले का पौधा लगाकर किसी जरूरतमंद को कुछ दवा का दान कर दीजिए।
जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, दो लोग, तीन लोगों को भोजन कराकर एक बेलपत्र का पौधा, बेल पत, बेल का पौधा जो शंकर जी को चढ़ाते हैं, ये कहीं सार्वजनिक जगह पर लगाना है। घर के पास जगह हो तो घर पर भी लगा सकते हैं। आपके इस मोहब्बत का हम सदैव परमपिता परमेश्वर से सम्मान करवाएंगे। परमपिता परमेश्वर हमेशा आपको प्रसन्न रखें। हमें अनुमति दीजिएगा। और आज आप हमसे अमृतसर मिल सकते हैं, अगर आप मिलना चाहें तो आपके पास पूरा अवसर है मिलने का। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी इस मोहब्बत के लिए। Thank you. खुश रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते खिलखिलाते रहें और हमें अनुमति दीजिएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। बोल दो।